बोच्पुरी सुपस्टार पवन सिंग और खिसारी लाल यादो के फैंस हमेशा भिड़ते रहते हैं और अब एक और मौका आ गया है जहां ये दो नो फैंस भिड़ सकते हैं आपस में क्योंकि खिसारी लाल यादो ने खिलेश कश्यप का लिखा एक ऐसा गाना गाया है दाल गली बबुवान से यानि कि खिसारी लाल यादो ने ये गाना गाया है रिकॉर्डिंग हो चुकी है और छट के बाद ये गाना रिलीस कर दिया जाएगा ऐसी जानकारी मिल रही है साथ ही आपको बता दे कि पवन सिंग का गाना नजर मिलाओ बबुवान से ने 10 मिलियन व्य हासिल कर लिया है और अब ऐसे में लोग ये कह रहे हैं कि खिसारी लाल यादो ने पवन सिंग पर निसाना साधते हुए ये गाना गाया है कि दाल ना गली बबुवान से और इस गाने को लेकर लोग ये कह रहे हैं कि जिस दिन ये गाना आएगा ये गाना बवाल मचा देग कि आपको तो याद होगा कि खेसारी रहेंगे ट्रेंडिंग में पवन सिंग रहें हैं पैंडिंग वाला गाना जो कि बहुत बवाल क्रियेट किया था इसके बाद खेसारी लाइव आए उन्होंने पवन सिंग के बारे में जो लोग कह रहे थे उनके फैंस उनको बहुत डाट फटकारा और फिर उसके बाद ये कहा कि गाना ऐसा है ही नहीं और गाने के फिर बोल और उस्टर दोनों बदले गए खेसारी ने इस गाने को लेकर बहुत क्लिरिफिकेशन दिया अब लगता है खेसारी को फिर से लंडन से लाइव आना पड़ेगा क्योंकि खेसारी लाल फिर बताया जा रहा है नजर मिलाओ बबुवान से एक तरह से कहा जाए कि नजर मिलाओ बबुवान से गाने को एक जवाब देना है इस तरह का गाना बनाया गया है और जब ये गाना रिलीज होगा तो इस गाने का वेट भी खेसारी के फैंस कर रहे हैं जब ये गाना रिल बताईएगा